हे स्टूडन्स बच्चो लास्ट चाप्टर था हमारा डियार्सी डेमोक्रिटिक रिपाब्लिक ओफ कॉंगो इसमें हमने सारे एक्पिटोरियल रीजिन के बार में पढ़ा मींस हमने एक कंट्री चूज की जसका नाम था डियार्सी हमने वहां का क्लाइमेट पढ़ा लोकेश पढ़ा ही लोगों की लाइफ पढ़ी वहां पे वेजिटेशन क्या है कैसी वाइल लाइफ है वहां की लोगों की क्या एकनॉमिक रिसोर्स हैं यह सब हमने डिटेल में स्टाडी किया और इससे हमने क्या समझा इससे हमने में चीज यह समझी कि जो लोग एक्वेटोरियल र बचो ट्रॉपिक ऑफ कांसर और ट्रॉपिक ऑफ काप्रिकॉन के बीच में जो इडिया होता है वहाँ पे रहने वाले लोगों की जिंदगी आखिर कैसी होती है ठीक है बचो तो वहाँ पर climate था हमारा hot and wet तो hot climate से हम लोग बहुत जादा बोर हो गए and हब हम लोग start करने जा रहे हैं हमारा new chapter that is green land the land of ice and stone इस chapter में हम लोग बहुत icy icy place है हमारी green land जो arctic circle और north pole के बीच में lie करती है इसके बारे में पढ़ेंगे यहाँ पर भी हम लोग complete discussion रखेंगे location पर neighboring countries पर climate पर vegetation wildlife लोगों की जिंदिगिया economic resources सब हम देखेंगे इस chapter में तो चलिए start करते हैं बचो हम उस chapter को reference लेके भी एक बार चलेंगे हमने सबसे पहले उसमें क्या देखा था equatorial region क्या होता है मैंने अभी आपको बताया Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के beach का area ऐसे ही हम लोग इस chapter में जो region के बारे में हमारी study रहेगी उसको कहते हैं Frisid zone कौनसी zone बचो Frisid zone यह कहां होती है यह Arctic Circle और North Pole के beach में होती है यहाँ पर मैं अगर आपको map को बढ़ा करके दिखा हूँ तो यहाँ आप देख सकते हैं यह आप Arctic Ocean देख रहे हैं इसके और North Pole के beach में जो place होती है उसको हम कहते है Frisid zone ठीक है बचो इस region को Tundra region भी कहते हैं क्या कहते हैं बचो Tundra region ठीक है तो यह आप नाम याद रखेंगे अब हम लोग बात करते हैं यहाँ के landscape की climate की wildlife की vegetation की and life of people in the region ठीक है Taking example of Greenland the land of ice and snow तो हम किस country को अपना एक example के लिए consider कर रहे हैं हम लोग Greenland की बात करेंगे यह Greenland example के तुरू हम पूरी Frisid zone को पढ़ने की कोशिश करेंगे तो बच्चो ग्रीन लैंड क्या है यह वर्ल्ड का सबसे बड़ा island है and यह northern polar region में बच्चो हमारे दो poles होते हैं north pole and south pole तो यह northern polar region में like करता है ठीक है इसका capital क्या है nuke n-w-k बच्चो spelling में बच्चे mistake करते हैं n-u-k लिख देते हैं spelling ध्यान रखेगा n-w-u-k nuke इसका capital है अब बात करते हैं यहां की location की तो बच्चो green land की location आप roughly देख सकते हो मैंने समझाया भी कहां कहां के beach में like करेगा यह arctic circle और north pole के beach का यह area होगा ठीक है and specifically green land की location देखें तो north pole and arctic circle के beach में to the north east of Canada Canada country है उसके north eastern site पे आपको green land मिलेगा green land is separated from the northern islands of Canada by Bafin Bay and Davis Strait तो बच्चो एक bay है and एक strait है एक रास्ता आप क्या सकते हो जो separate करता है Bafin Bay आप समझते हो भी आप रोगने पड़े भी होंगे एक river टाइप की body एक question का हलका सा हिस्सा तो वो Bafin Bay and Davis Strait Canada की northern island से इसको separate करता है ठीक है बच्चो तो आज की assignment के लिए questions note करेंगे which is the largest island of the world right its capital तो आपको island लिखना है Greenland उसका capital New फिर आपको लिखना है Greenland is separated from northern islands of Canada by तो उसके आगे Philinda Blanks तो दो places आप लिखेंगे Bafin Bay and Davis Strait यही आपका आज का assignment है कि आपको आपको